चलिए बनाते हैं बच्चों के लिए एक ऐसा लंच बॉक्स जिसे देखते ही खाने का मन करेगा और घर में रखे इंग्रेडिएंट से बनकर तैयार हो जाता है। और साथ ही आप इसे मॉर्निंग में बनाने के लिए बिल्कुल आराम से बना लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक मिक्सी का जार लिया है। इसमें लेंगे एक कटोरी सूजी, साथ में डाल देंगे दो बड़े चम्मच लगभग मैदा या फिर आटा, साथ में डाल देंगे इसमें हम दही। तो यहाँ पर आप खट्टा नॉर्मल कैसा भी दही ले सकते हैं। साथ में हमने डाल दिया है नमक स्वाद अनुसार और चीनी डाल देंगे यहाँ पर दो चम्मच, इससे इसमें कलर बहुत अच्छा आएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे पानी और इसको बढ़िया सा पीस लेंगे। तो इस तरह से ये एक बैटर बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए बढ़िया सा बैटर जो है वो रेडी हो चुका है। तो अगर आपके बच्चों को साउथ इंडियन रेसिपीज़ बहुत पसंद आती हैं तो आप इस तरह से इंस्टेंटली उनको बनाकर दे सकते हैं। अब स्टफिंग बनाने के लिए हमने लिया है कढ़ाई, इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल, साथ में डाल देंगे इसमें एक छोटी चम्मच जीरा, राई भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। साथ में डाल देंगे करी पत्ते। तो मैं यहाँ पर मिर्च वगैरह प्याज वगैरह कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं ना तो अगर उनको ज़्यादा सब्जियाँ करके दो तो फिर वो नहीं खाते हैं। अब इसमें हमने डाल दिया है बॉयल किया दो से तीन उबला हुआ आलू और इसको अच्छे से पहले मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें कुछ बेसिक से मसाले डाल देंगे। तो ये बढ़िया से अच्छे से भुन जाएगा ना आलू तो बहुत स्वादिष्ट लगता है। अब इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ में डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर आधा चम्मच के लगभग, बस। और इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल देंगे। अगर आप इसमें चाहें तो सांभर मसाला पाउडर या फिर और कोई मसाला डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना ये इतने में ही बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब इसको बहुत अच्छे से भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए सभी मसालों के साथ में। और ये स्टफिंग जो है वो बहुत ही टेस्टी लगती है, सिंपल और इजी। तो ये देखिए आलूओं को हमने बहुत अच्छे से भून लिया है, तो स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है, बैटर भी हमारा एकदम रेडी हो चुका है। तो जब ये दोनों ही तैयार हो जाएं तब हमारा जो लंच बॉक्स है वो बनाने के लिए बहुत ही इजी पड़ जाता है। अब यहाँ पर बैटर में हम डाल देंगे बिल्कुल आधी छोटी चम्मच के लगभग सोडा। अगर आपको सोडा पसंद ना हो तो ये बैटर बनाकर आप रात में रख दें और सुबह आप इसे बना सकते हैं, जो भी चाहे वो। तो इनो डालने के बाद इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। इससे क्या होगा कि ये जो बैटर है एकदम परफेक्ट हो जाता है। तो बैटर हमारा एकदम बढ़िया से तैयार हो गया है। तो हम इसके बनाने वाले हैं डोसे, जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं और सुबह-सुबह ये बनाने में बहुत आसान है। ब्रेकफास्ट हो या फिर आप इसे कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, ये हमेशा ही बहुत ही लाजवाब लगते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने ले लिया है एक नॉन स्टिक तवा।
कई फ्रेंड्स बोलते हैं कि हम इसको लोहे में बना सकते हैं कि नहीं, तो अगर आप लोहे के तवे में स्टिकी वाली कोई चीज़ बना रहे हैं ना तो उसको एक बार थोड़ा सा पानी छिड़क कर, ऑयल छिड़क कर उस पर थोड़ा सा प्याज घुमा ले तो वो नॉन स्टिक बन जाता है और फिर तब आप उसमें ऐसे ही बना सकते हैं। तो देखिए बैटर को हमने बहुत अच्छे से फैला लिया है, बहुत ज़्यादा ओवर साइज़ के हम नहीं बना रहे हैं, छोटे-छोटे क्यूट से बना रहे हैं जिससे कि लंच बॉक्स में रखने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। अब जब ये नीचे से सिकना शुरू हो जाए ना तब हम ये स्टफिंग लगा देंगे आलू के। तो अगर आप इसके ऊपर मेयोनीज, टोमेटो सॉस ये सब लगाना चाहते हैं तो लगाएं, नहीं लगाना चाहते तो ऐसे ही सिंपल बनाएं जैसे कि नॉर्मली बनाया जाता है। अब इसको जब आप टर्न करेंगे तो देखिए जो हमने चीनी डाली थी ना उसकी वजह से इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आता है। तो चीनी डालना बिल्कुल भी ना भूलें। और इसी तरह से हम बाकी के और भी बना लेंगे। अगर आपको इसमें वेरिएशन करना है, शेजवान चटनी लगा लीजिए, ग्रीन चटनी लगा लीजिए, चीज़ पनीर स्प्रेड कर दीजिए, तो ये और भी तरीक़ों से बनकर तैयार हो जाएगा। लेकिन हमने ऑथेंटिक तरीके से आलू वाला डोसा बनाकर तैयार किया है जो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। वैसे भी इसमें कोई ज़्यादा सब्जियां हैं नहीं तो बच्चे इसे बहुत ही ईज़िली खा लेते हैं। तो इसे भी हम टर्न कर लेंगे। और इस पूरी प्रोसेस में आपको 10 से 15 मिनट ही लगता है। बैटर बनाना है, आलू की स्टफिंग बनानी है। आप चाहें तो बैटर रात में ही बनाकर रख लें और आलू की स्टफिंग के लिए आलू बॉईल करके रख लें। तो ये देखिए बढ़िया से बन गए हैं। अब हम इनको कट कर लेंगे। तो छोटा बड़ा आप अगर फुल साइज़ का रखना चाहते हैं तो इस तरह से फुल भी रख सकते हैं और अगर आपको इस तरह से हाफ़ करके रखना है तो हाफ़ भी करके रख सकते हैं। इससे बच्चों को खाने में बहुत इजी हो जाता है और ये रखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि फिर सब मैसी सा हो जाता है ना तो बच्चे लंच बॉक्स फिर छोड़ देते हैं। तो इस तरह से आप उनको बनाकर रखेंगे ना तो बहुत पसंद आएगा। साथ में मैंने यहाँ पर टोमेटो सॉस रखा है, आप यहाँ पर नारियल की चटनी, मेयोनीज या फिर आलू की सब्ज़ी के साथ भी रख सकते हैं। तो आज का लंच बॉक्स बनकर तैयार हो गया है साउथ इंडियन स्पेशल। मेरे कुछ फ्रेंड्स ने बोला था कि साउथ इंडियन स्पेशल रेसिपीज़ लाइए, तो ये उन्हीं के लिए है। आपको और कौन सी रेसिपीज़ देखनी है लंच बॉक्स में, ये कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। तो अगर इसी तरह के और भी लंच बॉक्स आइडियाज़ आपको पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.